नमस्कार विद्यार्थियों, एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करना चाहूँगा हमारे YouTube channel education news only के माध्यम से। दोस्तों आज है चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस और आज का जो बड़ा अपडेट है वो U P triple S C vdo re exam दो हज़ार अठारह के रिलेटेड है। क्या फरवरी में रिजल्ट आ जाएगा, साथ ही साथ संभावित कट ऑफ के बारे में जानकारी शेयर करेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप सभी विद्यार्थी हैं और आप तक सही समय पे सही जानकारी का पहुंचना अति आवश्यक है। इसके लिए प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें, ज़रूर ज़रूर बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि हर प्रकार की जो न्यूज़ है वीडियो एग्जाम के रिलेटेड आपको टाइम पे मिले। साथ ही साथ जिन लोगों ने चैनल को पहले ही सब्सक्राइब करके रखा उनको बहुत बहुत धन्यवाद है, क्योंकि उनके बिना काम नहीं चलता है। चलिए दोस्तों जानते हैं आज की अपडेट के बारे में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले एक सवाल हमसे पूछा जा रहा है रिजल्ट के रिलेटेड कि देखिए सर, लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं, तो क्या हमारा जो ये रिजल्ट है वो छः महीनों के लिए और लटका दिया जाएगा, क्योंकि आचार संहिता जारी होने वाली है, मतलब लागू होगी आचार संहिता, तो उससे रिजल्ट पर कोई इफेक्ट पड़ेगा? तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोस्तों आचार संहिता में नई विज्ञप्ति और कुछ नए प्रोसेस, नई परीक्षाएं जारी या भी करवाई नहीं जा सकती है। लेकिन दोस्तों जो पिछले रिजल्ट है, डी वी के रिजल्ट है, चाहे डी वी है, वो करवाया जा सकता है, पिछला कोई भी काम नहीं रुक सकता है। अब मैं यहाँ पर आपको रिजल्ट के रिलेटेड जानकारी दे रहा हूँ, आप इस बात के टेंशन अभी से दिमाग से निकालें। दोस्तों आपके लिए डी वी का जो रिजल्ट है दोस्तों वो कब तक आएगा, तो फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में ऐसी एस्टीमेट है, एक एक हमें न्यूज़ मिली है कि फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी के अंदर रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। साथ ही साथ फरवरी के लास्ट तक आपका डी वी भी करवा लिया जाएगा। अब बात करें आपके अंतिम परिणाम की और ज्वाइनिंग की, तो दोस्तों वो जैसे आचार संहिता हटेगी उसके बाद ये प्रक्रिया भी स्टार्ट हो जाएगी। अब आप पाँच से छः साल वेट कर चुके हैं, आप टेंशन ना लें। यूपी ट्रिपल एस आयोग की पूरी कोशिश है आपके रिजल्ट को जारी करने को लेकर, क्योंकि उसे भी पता है। लेकिन दोस्तों विद्यार्थी जब तक पूरा फोर्स नहीं लगाते हैं, दबाव नहीं बनाते हैं, तब तक रिजल्ट को जारी नहीं किया जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों थोड़ी हवाबाजी यूट्यूब पर कट ऑफ को लेकर होती है, बहुत हाई कट ऑफ दिखाई जाती है और कुछ बच्चे कट ऑफ की वीडियो देखते हैं तो बिल्कुल जो है मतलब परेशान हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि कट ऑफ हमेशा अनुमानित होती है और अनुमानित चीज़ों पर आप पूरी तरह से विश्वास नहीं कर सकते हैं। आप विश्वास करें तो भी ठीक है, नहीं करें तो भी ठीक है, कॉमन सेंस की बात है भाई, कुछ भी कट ऑफ बताई जा सकती है, सबकी अलग अलग एनालिसिस होती है। जैसे अगर हमने जनरल के बच्चों का जो सर्वे है वो करवाया और उन्होंने अपने मार्क्स शेयर किया सौ से लगाकर एक सौ पाँच के बीच में, तो बिल्कुल हमें पता लगता है कि सौ से लगाकर एक सौ पाँच के मध्य ही कट ऑफ जाएगी। उसके बाद इसके मध्य कोई आंकड़ा हमें अच्छा लगता है तो वही हम आपको बताते हैं सीटों के हिसाब से, क्योंकि दोस्तों सीटों का आरक्षण का परसेंटेज देखना बहुत आवश्यक है। जनरल के अंदर दोस्तों एक सौ दो तक हमें सेफ स्कोर लग रहा है, ओ बी सी के अंदर हंड्रेड का, एस सी में नाइन्टी सिक्स का और एस टी में नब्बे तक का। धन्यवाद दोस्तों, thanks for watching. Vande Mataram, जय हिंद, जय भारत। और प्लीज़ मेक ए सपोर्ट, आपका सपोर्ट रहेगा, चैनल हमसे ग्रो करेगा।